Hello friends, welcome to life at AMU. तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो सभी लोग जानना चाहते थे Aligarh Muslim university जो आपकी एक बहुत ही खूबसूरत university मानी जाती है और स्टूडेंट्स मतलब रहते हैं यहाँ पर, हर जगह चलते फिरते नज़र आते हैं। लेकिन लॉकडाउन में आप सभी जानते हैं सब अपने घर चले गए थे, कैंपस खाली करा दिया था और आपका सभी हॉस्टल वैकेट करा दिए थे। तो कैंपस में स्टूडेंट्स हैं या नहीं हैं, क्या हो रहा है कैंपस में, क्योंकि लॉकडाउन के बाद बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं। तो इस वीडियो में हम वही सब देखेंगे। तो देखेंगे हॉस्टल वगैरह, मतलब मेन मेन चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा university की कि पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई, क्योंकि AMU स्टूडेंट तो बिल्कुल जानना ही चाहते हैं कि हमारा कैंपस कैसा है, कैंपस के क्या हाल हैं, और जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं वो भी देखना चाहते हैं कैंपस कैसा है। इस वीडियो से वो भी देख लेंगे कि कैंपस कैसा दिखता है और क्या-क्या होता है और अभी क्या बदलाव आ गए हैं, क्योंकि वो एडमिशन लेंगे तो एडमिशन लेने के बाद क्या अब कैसा होगा कैंपस में, क्या नज़ारे दिखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है आपकी मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी, जो कि बहुत फेमस मानी जाती है, मतलब आपकी एशिया में नंबर वन भी मानी जाती है और यहाँ पर भीड़ लगी रहती है, हज़ारों बच्चे हर वक्त पढ़ते रहते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं एकदम गेट बंद है, पार्किंग जो फुल रहती है वो एकदम खाली पड़ी है और ये ग्राउंड में बच्चे यहाँ भी बैठे रहते हैं। तो कहीं भी एक भी बच्चा नज़र नहीं आ रहा है, कोई एक इंसान नज़र नहीं आ रहा है, एकदम सुन-, सुनसान पड़ी है। जो AMU के स्टूडेंट है वही इस चीज़ को समझ सकते हैं कैसा उन्हें फील हो रहा होगा, एकदम खाली खाली सा। तो चलिए और आपको मैं चीज़ें दिखा देता हूँ, आगे चलते हैं। तो हम आ गए हैं आर्ट्स फैकल्टी, जो कि एक बहुत ही फेमस फैकल्टी मानी जाती है AMU की, और यहाँ पर मतलब हर वक्त भीड़ रहती है। इस ग्राउंड में बैठे रहते हैं और इस ग्राउंड में बच्चे बैठे रहते हैं और आते जाते ही दिखते हैं। और आप देख सकते हैं एकदम शांत पड़ी है, खुली है फैकल्टी, वो आप जानते हैं डिपार्टमेंट वगैरह खुले हैं और डिपार्टमेंट में आपके वो जो स्टाफ मेंबर्स वगैरह आ रहे हैं प्रोफेसर, लेकिन आपकी फैकल्टी ऐसे ही है, सुनसान है, क्योंकि ब-, जो फैकल्टी university की शान है वो तो बच्चे ही हैं, बच्चे ही नहीं है तो ऐसे सुनसान पड़ी है। और अब हम और जगह चलते हैं। तो हम एक और university की जो बहुत ही मेन जगह मानी जाती है, आप देखकर ही पहचान गए होंगे बहुत से स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जो बच्चे हर वक्त बैठे रहते हैं। अब आप ही आइडिया लगा सकते हैं क्या है ये, कौन सी जगह है। तो जो नहीं मतलब किसी कोई कैंपस में नहीं आया तो मैं उन्हें बता देना चाहता हूँ, ये लाइब्रेरी कैंटीन है। लाइब्रेरी के पीछे ये मतलब मेन कैंटीन मानी जाती है university की, और सब सबसे ज़्यादा बच्चे आते हैं यहाँ पर मतलब खाने के लिए और बैठने के लिए। यहाँ पर देखिए ये कैंटीन है और ये जो बेंचेस आप देख रहे होंगे इधर पूरी बेंचेस हैं, ये हर वक्त भरी रहती हैं, यहाँ भी बच्चे खड़े रहते हैं, मतलब बैठने की जगह नहीं मिलती। और आप देख सकते हैं कितना गंदा हो रहा है यहाँ पर, सफाई तक नहीं हुई है, आपको मैं दिखा देता हूँ। और ये जूस कॉर्नर है यहाँ का, बहुत ही फेमस जूस कॉर्नर है, यहाँ पे भी भीड़ लगी रहती है। ज़ीरोक्स पॉइंट है।
देखिए आप बेंचेस देख सकते हैं यहाँ पे क्लोज आकर कि कितना गंदा पड़ा है। बेंचेस ऐसे ही पड़ी हैं यहाँ पर, जो हर वक्त सफाई पड़ी रहती है, एकदम साफ रहता है। देखिए क्या हाल हुआ पड़ा है। जो AMU के स्टूडेंट है मतलब वो घर पर हैं, वो तो देखकर बहुत ही देख सकते हैं, बहुत ही दुख फील हो रहा होगा, उन्हें बुरा लग रहा होगा कि उनके यहाँ बैठने की जगह ऐसी हो गई है, इतना बुरा लग रहा है। और देखिए बिल्कुल एकदम शांत है, कोई नहीं है यहाँ पर, एकदम खाली पड़ा है, कोई किसी को अलाउ ही नहीं किया जा रहा है, है यहाँ पर आने के लिए। तो चलिए और जगहें मैं आपको दिखा देता हूँ जो आपको देखने की बहुत ज़्यादा वेट कर रहे होंगे कि हमें देखनी है, ये ये जगह जानी है। बिल्कुल एकदम देखिए कैंटीन वगैरह बंद कर रखी है, एक भी स्टूडेंट अलाउ नहीं है। तो एक बहुत ही यादगार जगह में से है, यादगार क्या और बहुत ज़्यादा मेमोरीज़ होती हैं बच्चों की यहाँ पर। और बहुत ही मतलब यहाँ पर आके एंटरटेनमेंट करते हैं। एंटरटेनमेंट से ही आप लोग समझ गए होंगे कि ये university का ऑडिटोरियम है और इसका नाम है कैनेडी ऑडिटोरियम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, वैसे जब कोई फंक्शन होता है, कोई प्रोग्राम होता है, एकदम भीड़ हो जाती है पूरा एकदम। यहाँ पर बच्चे ही बच्चे होते हैं, मतलब यहाँ पे मूवीज़ भी लगती हैं और फंक्शन होते हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं। और यहाँ से सीधा जो रास्ता है वो है सी सी का, वो भी एक यहाँ पर उसमें क्लब्स हैं, कल्चरल education क्लब है, तो उसमें मैं आपको दिखा देता हूँ उसके क्या हाल हैं, क्योंकि उसके जो मेंबर्स हैं वो बहुत ही मतलब हैं, उन्हें उत्सुक होंगे देखने के लिए कि उनके सी सी का क्या हाल है। चलिए अब सी सी में चलते तो हम सी सी आ चुके हैं। सी सी एक बहुत ही यादगार जगह है, बच्चे हर वक्त रहते हैं। एक जो सी सी के मेंबर हैं उनका तो ये एक तरह से दूसरा घर है, यहाँ पर उनका पूरा दिन ही कटता है, लगभग पूरा दिन रहते हैं और, और इमोशनली कनेक्टेड हैं सी सी के जो मेंबर्स हैं वो यहाँ पर। सी सी के मतलब कुछ क्लब्स वगैरह हैं, अलग-अलग क्लब्स हैं, जैसे drama club, Hindustani music club और फ्यूज़न क्लब, बहुत सारे हैं ऐसे आपके। तो उसमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है यहाँ पर। एक मतलब university की बहुत ही अच्छी जगह मानी जाती है इसमें, क्योंकि स्टूडेंट अपने टैलेंट शो करते हैं, कुछ सीखते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जो यहाँ के बच्चे हैं मतलब मेंबर्स हैं, उनके लिए तो मतलब एक बहुत ही अच्छा मोमेंट होगा इसे देखने का, क्योंकि सात आठ महीने हो गए हैं बंद पड़े और किसी ने आकर नहीं देखा। तो देख सकते हैं एकदम कैसा मोमेंट है, सब यहाँ पर बैठे रहते हैं, फाउंटेन पर फाउंटेन खाली है, एकदम बंद है सब चीज़, आपके क्लब्स वगैरह। और आप ये देख सकते हैं जो आपका बाबे सैयद तो एक मेन गेट है, बाकी एक चुंगी गेट बन रहा है, मतलब अब नया गेट बन रहा है, सेम टू सेम आपका एकदम बाबे सैयद जैसा बना रहे हैं। और यहाँ पर काम चल ही रहा है, लॉकडाउन के बाद, लॉकडाउन में इसका काम रुक गया था, बाकी आप देख सकते हैं अब कंप्लीट होने वाला है ये।
हम आ चुके हैं अब यहाँ पर जो आप देख रहे होंगे कि पीछे विक्टोरिया गेट है। विक्टोरिया यहाँ पर इसमें क्लॉक टावर भी माना जाता है, इसे क्लॉक टावर भी बोलते हैं, विक्टोरिया गेट। और ये जो है आपका यहाँ पर सर सैयद साउथ हॉस्टल है, ये हॉल है आपका। तो इस हॉल में ही बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं एक तरह से आपको यहाँ का टूर लेने वाले हैं इस हॉल का, क्योंकि इस हॉल में बहुत सारी चीज़ें हैं मतलब दिखाने के लिए। आप देखेंगे तो आप बहुत खुश होंगे, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, मतलब खूबसूरती भर भर के हैं इस हॉल में आपकी, और बहुत सारी चीज़ें। सबसे पहले तो आपका विक्टोरिया गेट मैंने दिखाई दिया है, और भी मैं आपको बाकी चीज़ें दिखाने वाला हूँ और आपको हॉल भी दिखा दूँगा, हॉल कैसा लग रहा है, बच्चे हैं नहीं, सुनसान है। तो सबसे चलिए आइए पहले हॉल देख लेते हैं। आप देख सकते हैं हॉल है आपका, मतलब रूम्स हैं ये आपके, सीधा लाइन्स में सभी रूम्स हैं, ऊपर भी रूम्स हैं। मतलब यहाँ पर स्टूडेंट मतलब चलते फिरते नज़र आते हैं, आते जाते गेट है आपका, और इधर भी सब रूम हैं तो आपके, लेकिन कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, कोई चलता हुआ भी स्टूडेंट नज़र नहीं आ रहा है। सब रूम्स लॉक्ड हैं, सील किए हुए हैं रूम्स, मतलब सील लगा रखा है और ऑफिस से आपको परमिशन नहीं है खोलने की और स्टे करने की। बस कुछ रूम्स खुले हैं जो पहले यहाँ पर रह चुके थे, मतलब स्टूडेंट फंसे हुए थे, कुछ रूम्स खुले हैं, बाकी आपके रूम सभी सील कर रखे हैं और स्टूडेंट्स नज़र नहीं आ रहे, और स्टूडेंट से ही university है। तो यही चाहते हैं बस हम जल्दी से university खुल जाए और पहले जैसी हो जाए। तो चलिए अब मैं और चीज़ें दिखा देता हूँ। यहाँ पर हॉल में जो साउथ हॉल है आपका, सर सैयद साउथ हॉल है, उसमें आइए और चीज़ें देख। यहाँ पर आप जानते होंगे ये पीछे जो है स्टैचू हॉल है, स्टैचू हॉल में मीटिंग्स वगैरह आपके होते रहते हैं यहाँ पर, और जो इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे वगैरह बनते हैं तो यहीं पर ही आपके बनते हैं, और प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं यहाँ पर, और भी चीज़ें। और ये जो आप देख सकते हैं रोड सीधा जा रहा है, ये सामने देख सकते हैं जामा मस्जिद है, जो AMU की जामा मस्जिद है। आपने बहुत से फ़ोटोज़ भी देखे होंगे, बहुत सी जगह देखे होंगे, मतलब ये बहुत खूबसूरत नज़ारा आता है यहाँ से, आपको कैमरे में ही दिख रहा होगा, देख सकते हैं एकदम कितना प्यारा नज़ारा आता है वहाँ से, जामा मस्जिद से लेके पूरा स्टैचू हॉल। और उधर साइड आप देखते हैं विक्टोरिया गेट जो मैंने आपको दिखाया है, ये एकदम सामने है आपके। तो मतलब आपको देखिए कैमरे में ही कितना प्यारा नज़ारा लग रहा होगा, और यहाँ रियल में जब आएंगे आप तो बहुत ज़्यादा प्यारा नज़ारा लगता है। और बाकी जो स्टूडेंट हैं वो तो जानते ही हैं AMU के स्टूडेंट की कितना अच्छी जगह है। मतलब साउथ जो ये सर सैयद साउथ हॉल है ये बहुत ही प्यारा है। ये इधर साइड आपका नॉर्थ है और इधर साउथ है, तो जामा मस्जिद भी आपकी हाफ हाफ से ब्रेक हुई हुई है, दोनों से रास्ता है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो एंड हो जाती है और आपको मैंने मतलब मेन मेन चीज़ें सब दिखा दी है। पूरी university तो हम कवर कर नहीं सकते, क्योंकि पूरी university में आपको कवर करने में तो आपको कई घंटे चाहिए, कई घंटे की वीडियो हो जाएगी, बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी और आप देख भी नहीं पाएंगे। फिर भी मैं आपकी मेन मेन चीज़ें करता रहूँगा आगे कवर, जैसे ये, ये सबसे मेन चीज़ें थी और लॉकडाउन के बाद देखना था स्टूडेंट्स को क्या कैसा हो रहा है, तो मैंने ये चीज़ें कवर कर ली हैं। बाकी आपको मैं university की और भी चीज़ें दिखाता रहूँगा। उसके लिए अगर आपको देखते रहना है और भी चीज़ें जाननी है, नोटिस अपडेट्स और भी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में देने हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लेना, ताकि आगे भी और कोई वीडियो वगैरह आए या कुछ अपडेट आए तो एकदम आप तक पहुंच जाए। और मैं गाइड भी करता रहता हूं आपको। और, और आपका वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, अगर ग्रुप में ऐड होना है उसमें AMU, JAMIA, DU वगैरह के Entrance के अपडेट्स वगैरह आती रहती हैं, सब कुछ मैं गाइड करते रहता हूँ, बताता हूँ, तो उसमें आप ऐड हो जाएं। और Instagram मेरा अकाउंट है, Instagram पे आप फॉलो कर लीजिए मुझे, वहाँ पे मैं आपको अपडेट्स वगैरह देता रहता हूँ। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो या क्वेरी हो आप Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। और वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। AMU से ज़रूर दिल लगी होगी आपको, मतलब एक अलग ही इमोशनल अटैचमेंट होता है। बाकी शेयर कर दीजिए वीडियो को हर जगह। और बाकी वीडियो कैसी लगी है या फिर आपको क्या मतलब कुछ छूटा है या कुछ होना चाहिए था, कमेंट्स कीजिएगा। और मतलब जितना प्यार हो यह university के लिए, आप क्या कहना चाहते हैं, को इसमें कैसा फील हो रहा है आपको देखकर और आकर आप क्या करना चाहते हैं, कहाँ कहाँ घूमना चाहते हैं, या आपका अपना फेवरेट प्लेस कौन सा लगा है आपको अच्छा, वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।